मेरा ईश्वर सडकों पर चलता है मैं एक दिन ट्रेन से पटना जा रही थी वहाँ एक दिन का काम था मैं एक छोटा होटल देखी वहाँ सामान रखा और कार्यक्रम स्थल के लिए निकल गई लोटते हुए देर शाम हो गई थी ओटो से उतर कर रिक्षा लिया याद था कि होटल किसी गली में है पर गली तक पहुँचते पहुँचते ऐसा लगा मैं गलत रास्ते पर हूँ ध्यान आया कि हडबडी में होटल का पता लिये बगैर सामान रखकर निकल गई थी सिर्फ नाम याद था अब सब तरफ गलियां ही गलियां दिख रही थी पता नहीं चल रहा था किस जगह पर हूँ होटल का नाम बताया पर रिक्षे वाले को भी मालूम नहीं था मैंने उनसे कहा कि वह मुझे उतार दे कहीं मैं खुद ही ढूंड लूंगी उसे कहां कहां घुमाती उसने उतार एक मोड पर मैं अकेले चलने लगी कुछ देर बाद ऐसा लगा कोई अब भी पीछे है मैंने देखा वह रिक्षा वाला गया नहीं था पीछे पीछे चल रहा था मैं थोड़ी देर रुकी वह भी रुका ओ, अब अजीब लग रहा था थोड़ी बेचैनी भी मैं आगे बढ़ने लगी देखा कुछ दूरी बनाकर वह भी बढ़ रहा है थोड़ी देर खड़ी रही देखा वह भी खड़ा है कुछ सोचने के बाद मैं वापस लौट कर उसके पास गई पूछा, आप क्या कर रहे हैं? उसने कहा, क्या हो गया? आप पीछे-पीछे क्यों आ रहे? रिक्षा वाले ने कहा इसलिए आ रहे है कि देख रहा हूं तुम रास्ता भटक गई हो उसने कहा, इससे आपको क्या? आप जाईए मैंने कहा, अब उसने कुछ जुझला कर कहा नहीं जाएंगे कहीं रात का समय है और देख रहे हैं कि तुम्हें कुछ पता नहीं है शहर का पैसे की बात नहीं है हम खड़े हैं इधर तुमको होटल मिल जाए, फिर हम चले जाएंगे मैंने देखा वह कहीं जाने को तयार नहीं है उसे छोड़ कर मैं आगे बढ़ती रही जब भी पलट कर देखती वह दूर खड़ा मिलता खुद पर गुस्सा बहुत आ रहा था सारा सामान उसी होटल के कमरे में था बहुत देर बाद एक जगहे खड़ी-खड़ी सोचने लगी कि क्या करना चाहिए तभी पलट गर देखा जहां खड़ी थी वही वह होटल था जहां सुबह सामान रखा था मैंने चैन की सांस ली उस आदमी को इशारा किया तो वह पास आया मैंने पास वाली दुकान से मिठाई खरी दी उसे दिया और शुक्रिया कहा सड़क पर साथ चलने और मेरे लिए रुके रहने के लिए आ इतर वह पहली बार मस्कुराया और बोला मेरी दो बेटियां है एक तो तुम्हारी उम्र की है हम इसी लिए खड़े हम इसी लिए खड़े थे मैं उसे देखती रही और वह अंधेरे में गुम हो गया मैंने बाहर ही एक दुकान से चाय ली और सोचा मेरा ईश्वर सड़कों पर चलता है भटक जाऊं तो पास खड़ा मिलता है